इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए UTTAR PRADESH बीजेपी अध्यक्ष Bhupendra Chaudhary मौजूद है। सर, अखिलेश यादव को पुलिस पर भरोसा नहीं है। कल पुलिस मुख्यालय पहुँचे, चाय के लिए पूछा गया, कहे कि चाय में जहर दे सकती है पुलिस, इसलिए चाय नहीं पिएंगे।
चाय तो पुलिस की पी है उन्होंने, बाद में जैसा मैंने मीडिया रिपोर्ट में देखा है तो चाय पीकर आए हैं वो। लेकिन अखिलेश यादव जी बहुत सीनियर नेता हैं, राज्य के मुख्यमंत्री रहे हैं, विपक्ष के नेता हैं, इस तरह का व्यवहार की उम्मीद उनसे राज्य नहीं करता। कोई विषय था, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को अधिकारियों से बात करनी चाहिए थी पुलिस विभाग के। और UTTAR PRADESH की सरकार जो कानून का राज कायम हो, इसके संकल्प के साथ हम लोग राज्य में माननीय योगी जी के नेतृत्व में सरकार में आए। उनके सोशल मीडिया हैंडल से, समाजवादी पार्टी के अधिकृत पेज से जिस प्रकार की शब्दावली का इस्तेमाल हुआ है वो निंदनीय है और कानून अपना काम उसमें करेगा। सरकार संकल्पित है कि कानून अपना काम करे और अखिलेश जी को भी मैं निवेदन करूंगा कि इस सारी कार्रवाई में क्रम में सरकार का, पुलिस प्रशासन का उन्हें सहयोग करना चाहिए। इस तरह की अराजकता ठीक नहीं।
लेकिन अखिलेश यादव कह रहे हैं कि सरकार झूठे मुकदमे में फंसा रही है, पुलिस झूठे मुकदमे में गिरफ्तार कर रही है और इसी वजह से अखिलेश यादव जेल में पहुँचे हुए थे मिलने के लिए।
ये उनकी मजबूरी है। उनके आपने देखा होगा कि जिस प्रकार का कैडर है समाजवादी पार्टी का और उनके कालखंड में जिस प्रकार की अराजकता होती है, बेईमानी, भ्रष्टाचार, जमीनों पर कब्जे, छिनैती, दंगे, पूरा प्रदेश दंगाइयों की चपेट में था। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार जिन विषयों को लेकर हम सरकार में आए, जो जनादेश हमें मिला है, उस जनादेश का सम्मान करते हुए UTTAR PRADESH की बेहतरी के लिए, UTTAR PRADESH में बेहतर कानून का राज हो, इसके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी संकल्पित हैं और सबको उसमें सहयोग करना चाहिए। अराजकता, गुंडागर्दी, बेईमानी, भ्रष्टाचार, ये सरकार सब समाप्त करना सरकार की प्राथमिकताओं में है। और मैं आज निश्चित रूप से कह सकता हूं कि अपराध में और भ्रष्टाचार में आज कहीं ना कहीं बिल्कुल, बिल्कुल निचले स्तर पर है और ये प्रदेश की सरकार का, योगी जी के संकल्प का ही परिणाम है।
लेकिन अखिलेश यादव कह रहे हैं कि इसकी शुरुआत तो बीजेपी वालों ने की है और गिरफ्तारी समाजवादी पार्टी की हो रही है। इसके साथ ही अपशब्द और दूषित विचार भी बीजेपी वालों की है, लेकिन बीजेपी के नेताओं की गिरफ्तारी नहीं होती है।
नहीं, मैं, मुझे ऐसा लगता है कि कानून को सब में विश्वास है, भारतीय जनता पार्टी के को भी विश्वास है और अखिलेश जी को भी विश्वास करना चाहिए। और सरकार, हमारी सरकार किसी के साथ भेदभाव नहीं करती, हम सबको साथ लेकर चलते हैं। देश के प्रधानमंत्री जी का संकल्प है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास। लेकिन अखिलेश जी को इस तरह के कृत्यों पर समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं उनके इस तरह की अराजकता को रोकना चाहिए। सड़कों पर इस तरह की अराजकता ठीक नहीं।
सर, इसके साथ ही एमएलसी उम्मीदवारों को लेकर भी क्या कोई चर्चा पार्टी में हो रही है, बातचीत हुई है?
नहीं, हमारे यहाँ प्रत्याशी चयन की एक प्रक्रिया है और प्रक्रिया में जो स्टेट का भाग है वो पूरा होकर केंद्रीय को हम लोगों ने नाम भेज दिए हैं और हम केंद्रीय पार्टी को निर्णय करना है। मुझे लगता है आजकल में जितनी जल्दी हो सकेगा पार्टी उसका निर्णय करके और घोषित कर देगी और हमारे लोग नामांकन की प्रक्रिया शुरू करेंगे।
इससे हटकर एक सवाल है सर कि राहुल गांधी लगातार भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं और इस दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने कहा कि देश पुजारियों का नहीं है, तपस्वी का है। किस तरह से देख रहे हैं राहुल गांधी के इस बयान को?
अब राहुल गांधी कंफ्यूज हैं। राहुल गांधी के बारे में वो मुझे ऐसा लगता है कंफ्यूज है। और आप देखते होंगे अभी मठों में, मंदिरों में वो लोग दर्शन करते हुए घूम रहे थे, सब जगह तिलक लगाए घूम रहे थे, जनेऊ डाले घूम रहे थे, अपना गोत्र बता रहे थे। तो क्या है ये? वो कंफ्यूज हैं और वो राजनीतिक अपनी सुविधा के हिसाब से इन सब चीज़ों को चलाना चाहते हैं। और देश प्रदेश की जनता सब जानती है, ये नौटंकी है और नौटंकी को लोग सब देख रहे हैं सत्तर वर्ष, पिछहत्तर वर्षों से, और आपका इसी कारण कांग्रेस को कोई गंभीरता से नहीं लेता।
ये, ये भी कह रहे हैं राहुल गांधी कि मोदी, प्रधानमंत्री मोदी और आरएसएस जबरदस्ती लोगों को पूजा करवाना चाहते हैं।
पूजा, व्यक्ति पूजा तो कांग्रेस से ही प्रारंभ हुई है। कांग्रेस के ही लोग व्यक्ति पूजा करते थे। किस तरह इंदिरा गांधी जी को लोग नारे लगाते थे, जवाहरलाल जी को कहते थे, किस तरह के लोग कांग्रेस के बड़े-बड़े नेताओं के किस तरह मिजाज पुरसी करते थे, चाहे संजय गांधी हों, चाहे इंदिरा गांधी जी हों, चाहे प्रियंका गांधी हों, चाहे राजीव गांधी जी हों, सोनिया गांधी जी हों। तो व्यक्तिगत पूजा, व्यक्ति पूजा तो उन कांग्रेस में है, हमारे यहाँ नहीं है। हमारे यहाँ भारतीय जनता पार्टी का कैडर और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता एक विचारधारा से जुड़े लोग हैं और हम एक विचार के लिए काम करते हैं। और हमारे लिए गर्व की बात है कि आज मोदी जी के नेतृत्व में हमें सरकार का भाग बनने का अवसर मिला है।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। कैमरा पर्सन राहुल के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।